एक वेबसाइट का SEO तब तक अधूरा है जब तक हम बात ना करें उस वेबसाइट की पेज स्पीड की या फिर मैं कहूँ पेज लोड टाइम की। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपनी वेबसाइट की क्वालिटी, उसकी स्पीड चेक कर सकते हैं। हम इस वीडियो में एक नहीं बल्कि दो टूल्स का यूज करने वाले हैं। तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So जैसा मैंने बताया आज बात हो रही है वेबसाइट की पेज स्पीड की या फिर मैं कहूँ पेज लोड टाइम की। तो कैसे हम इसे चेक करेंगे, तो इसके लिए हम यूज करने वाले हैं दो टूल्स। पहला टूल जो है वो है हमारा pagespeed insights which is powered by Google, and दूसरा जो हमारा टूल है that is G T metrics. साथ ही इस वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ और टूल्स भी रिकमेंड कर दूंगी जिससे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड और क्वालिटी चेक कर सकते हैं। लेकिन जो ये मैंने दो टूल्स आपको बताए हैं that is pagespeed insights and G T metrics, ये दोनों ही काफी रिलायबल और काफी हद तक एक्यूरेट टूल्स हैं। और एक तरीका है कि आप मैन्युअली भी अपनी वेबसाइट को ओपन करके इनकॉग्निटो मोड में अपनी वेबसाइट की स्पीड चेक कर सकते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक वीडियो है, अगर आपने वो नहीं देखी तो ज़रूर देखिए, और वो वीडियो है जहां पर हमने बेसिक इन्फॉर्मेशन डिस्कस की थी अबाउट अ वेबसाइट, कि वेबसाइट कैसे बनती है, कैसे उसका स्ट्रक्चर बनता है, कैसे स्टाइल बनता है, क्योंकि वो सारे जो वर्ड्स हैं, सारे जो वोकैबुलरी है वो हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं। तो इसीलिए जो भी मैं वर्ड बोलूँ उसकी पहले से ही आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, तो इसलिए वो वीडियो आप देख सकते हैं। कहाँ से लिंक मिलेगा, सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist का लिंक मिल जाएगा जिसमें कंप्लीट SEO कोर्स चल रहा है हमारा, उसमें से आप बेसिक इन्फॉर्मेशन ऑफ वेबसाइट ये वीडियो जाकर देख सकते हैं और वहां से आपको काफी हद तक आइडिया हो जाएगा कि एक वेबसाइट क्या है, कैसे ये होस्ट की जाती है और बेसिकली इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो चलिए फिर जल्दी से देखते हैं कि कैसे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड को चेक कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो हम टूल यूज कर रहे हैं उसका नाम है pagespeed insights, ठीक है। सो ये जो हमारा है, ये देखिए इस तरह से कुछ इसका लिंक आएगा। वैसे आप अगर pagespeed insights टाइप करेंगे या पेज स्पीड भी आप लिखते हैं ना तो भी आपको फर्स्ट में ही दिखेगा। ओके, सो ये आप देख सकते हैं इसका एक बार URL, that is pages speed dot web dot D E V, ठीक है। इसको हमें कर लेना है ओपन, ठीक है। ये काफी अच्छा टूल है और काफी रिलायबल है, बस इसकी एक ही कमी है कि ये थोड़ा सा टाइम ज्यादा लेता है कि प्रोसेस करने में, टेस्ट करने में आपकी वेबसाइट की स्पीड को। तो सबसे पहले मैं ओपन करूंगी WsCube Tech की मेन वेबसाइट और चलिए देखते हैं कि इस वेबसाइट की जो स्पीड है वो कितनी है, ठीक है जी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर कॉपी कर दिया इसका यूआरएल, मेन होम पेज ही का ही आपको यूआरएल यहाँ पर पेस्ट करना है, मेन डोमेन नेम ही, जिसे पूरी वेबसाइट की ये स्पीड बता देगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है एनालाइज पर। एनालाइज पर क्लिक करने के बाद में अभी मेनली हम डेस्कटॉप की बात करेंगे। मोबाइल की भी यहाँ पर आपको स्पीड पता चल जाती है क्योंकि एक वेबसाइट मोबाइल पर भी आप यूज करते हैं, डेस्कटॉप पर भी यूज करते हैं, तो ये अलग-अलग ही टेस्ट आपको रन करना चाहिए, मोबाइल के लिए भी डेस्कटॉप के लिए भी। तो अभी मैंने डेस्कटॉप सेलेक्ट किया है, तो अभी इसको थोड़ा सा रनिंग, अब ये देखिए यहाँ पे परफॉर्मेंस एनालिसिस जो है वो रन हो रहा है और ये थोड़ा सा टाइम लेगा, कभी-कभी ज़्यादा भी ले लेता है, it depends on the साइज ऑफ योर वेबसाइट, कितने पेजेस हैं, राइट, कितनी बड़ी आपकी वेबसाइट है, तो उस अकॉर्डिंग ये टाइम लेगा और उसके बाद में आपको रिजल्ट दिखा देगा। ये देखिए यहाँ पर आपके कुछ यहाँ पर रिजल्ट्स आ गए हैं, ठीक है। बातें हम कर रहे थे, इतनी देर में हमारे पास रिजल्ट्स आ गए। कभी-कभी ज्यादा टाइम लग जाता है, बट थोड़ा सा आपको वेट करना है। ओके जी, अब आपको यहाँ पर ओरिजिन पर क्लिक कर लेना है, क्योंकि देखिए दिस यूआरएल, ये तो हमारे होम पेज का यूआरएल है, लेकिन मेरे को कंप्लीट वेबसाइट का स्पीड टेस्ट करना है, तो मैंने ओरिजिन पर क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने ना एक ग्राफ आ गया and this is like your marksheet. यहाँ पर कुछ आपको मार्क्स दिए हुए हैं, ये 100 में से मार्क्स हैं, उसके अलावा ये यहाँ पर आपकी स्पीड दी हुई है, ये जो 0.8 सेकेंड है ये, ठीक है। और यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि कितने में आप पास हैं, कितने में आप फेल हैं। अब ये देखिए हमारे यहाँ पर ये जो वेबसाइट की जो स्पीड जो है वो यहाँ पर आ चुकी है। आप ये देखिए, सबसे पहले ये एक तरह से एक मार्कशीट जैसा है, जैसे आपके एग्जाम में मार्कशीट मिला करती थी ना कि ये इतने मार्क्स आए हैं, पासिंग मार्क्स इतने थे, तो कुछ इसी तरह से यहाँ पर ये आपको इस तरह से यहाँ पर पूरा डेटा आ गया है कि बेसिकली कितनी आपकी परफॉर्मेंस स्कोर है, कितने, अ, मिली सेकेंड्स, कितने सेकेंड्स आपको लग रहे हैं आपकी वेबसाइट को लोड होने में, उसके अलावा किस तरह से आपकी वेबसाइट दिख रही है, यहाँ पर आपको इस तरह से ट्री मैप आ गया है। उसके अलावा कुछ ये आपको डायग्नोस्टिक्स भी दे रहे हैं, यानी कुछ प्रॉब्लम्स भी बता रहे हैं जो आपकी वेबसाइट में प्रॉब्लम्स हैं, और उसके अलावा कुछ अपॉर्चुनिटीज भी बता रहे हैं कि इन इन चीजों को आप सही करके अपनी वेबसाइट की स्पीड को और अच्छी कर सकते हैं। लेकिन WsCube Tech dot com की अगर मैं बात करूं तो इस वेबसाइट की काफी अच्छी स्पीड है। सबसे पहले इस पर भी हम वापस आएंगे, लेकिन सबसे पहले जो आपको चीज करनी है ना, मतलब वन शॉट में अगर आपको चीज देखनी है तो this is the performance. Performance अगर हम आप इसकी देखते हैं तो दैट इज 91। यहाँ पर आपको एक स्कोर चार्ट भी दिया हुआ है कि अगर 0 से 49 तक अगर आपका ये परफॉर्मेंस स्कोर है तो आपको रेड मार्क में, मतलब रेड जोन में, मतलब आपकी स्पीड अच्छी नहीं है। अगर 50 टू 89 है तो ये एवरेज स्पीड है, लेकिन अगर आपकी 90 टू 100 के बीच में मतलब काफी अच्छी आपकी स्कोर है, मतलब काफी अच्छी आपकी वेबसाइट की स्पीड है, आपका पेज लोड टाइम काफी कम है। ओके, सो ये हमारे लिए अच्छी चीज है। अब देखिए उसके अलावा ना ये कुछ और चीजें मैं आपको बता रहा है, उनको समझने की थोड़ी सी कोशिश करते हैं। फर्स्ट यहाँ पर ये दिखा रहा है कि फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट एफसीपी। अब फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट होता क्या है कि देखिए जब भी आपकी वेबसाइट लोड होती है तो आपकी वेबसाइट पर बहुत सारे इमेजेस, बहुत सारे एलिमेंट भी आपको दिखते हैं। तो पहला एलिमेंट दिखने में कितना टाइम लगा, वेबसाइट लोड हुई, उसके अलावा उसके बाद में मुझे जो पहला कंटेंटफुल पेंट दिखा, यानी पहला जो एलिमेंट दिखा उसे देखने में कितना टाइम लगा, दैट इज 3.2 सेकेंड्स। अब ये रेड जोन में है, मतलब इसको मुझे और अच्छा करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा FID। FID is first input delay. जो एफआईडी होता है ये बेसिकली आपका इंटरेक्शन का टाइम है कि आपकी ऑडियंस जैसे ही उनको पेज दिखा ब्राउजर से तो वो कितने टाइम में वो अवेलेबल है इंटरेक्शन के लिए, ये मतलब होता है एफआईडी का। और अभी आप एफआईडी की स्पीड अगर देखेंगे तो दैट इज 6 मिली सेकेंड, और एफआईडी जो है वो आपका 100 मिली सेकेंड से कम होना चाहिए, तो 100 से तो काफी कम है, दैट इज 6 मिली सेकेंड।
तो ये काफी अच्छी बात है, मतलब ये ग्रीन में है। ओके, नेक्स्ट है हमारा लार्जेस्ट कंटेंटफुल पेंट। अब देखिए फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट में हमने क्या बात की थी कि जो सबसे जो फर्स्ट पेंट, फर्स्ट जो इमेज, फर्स्ट जो चीज दिखी हमारी ऑडियंस को वो कितनी देर में दिखी, और यहाँ पर लार्जेस्ट की जो सबसे बड़े साइज की जो इमेज है, सबसे बड़े साइज का जो एलिमेंट है वो कितनी देर में दिखा, तो वो दिखा 5.7 सेकंड्स में। ठीक है, आप इन एक एक चीजों को यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं, यहाँ पर इनके ब्लॉग्स भी हैं और यहाँ पर आपको बताया भी जा रहा है कि ये जो आपका है ये 2.5 सेकंड से कम होना चाहिए, लेकिन हमारा ज्यादा है 5.7 सेकंड। उसके अलावा बात करते हैं क्यूमुलेटिव लेआउट शिफ्ट की, दैट इज सीएलएस। अब क्यूमुलेटिव लेआउट शिफ्ट होता क्या है कि बेसिकली आपने कई बार देखा होगा, जैसे आप कोई वेबसाइट पर गए, वहां पर आप किसी लिंक को क्लिक करने वाले होते हो, इतने में वो पेज जो है लोड हो जाता है और वो लिंक वहां से हट जाता है, राइट। या फिर आप कोई आर्टिकल पढ़ रहे हो और वो एकदम से मूव करने लगता है। तो बेसिकली यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि कब आपका पेज जो है वो स्टेबल हो जाता है, मतलब जिस जगह पर उसे आना चाहिए वो एकदम फिक्स हो जाता है, कंप्लीट लोड हो जाता है। तो उसके लिए हमें टाइम लग रहा है 0.03 सेकेंड। अगेन इस पर क्लिक करके भी आप देख सकते हो कि कितनी इसकी रिक्वायरमेंट है। तो जो एक गुड सीएलएस स्कोर होता है वो 0.1 होना चाहिए और हमारा ये यहाँ पर आ रहा है दैट इज 0.03, मतलब काफी कम। ओके, सो ये यहाँ पर कुछ आपको मैट्रिक्स दिए हुए हैं जिनके बेसिस पर आपकी वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस है, जो आपकी Quality है, वो चेक की जाती है। ओके, बाकी मैंने आपको परफॉर्मेंस का यहाँ पे बता दिया। ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है 91 है, that is a good score, ये 100 में से स्कोर होता है। उसके अलावा फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट, इसकी हम बात कर चुके हैं, ये आ गया। स्पीड इंडेक्स की अगर मैं बात करूँ तो that is 2.2 seconds. Largest contentful paint 1.3 second है। टाइम टू इंटरेक्टिव, कि कितनी देर में आपकी वेबसाइट जो है इंटरेक्शन के लिए रेडी हो जाती है, जिसमें जो बेसिकली अभी हमने बात की थी ना फर्स्ट इनपुट डिले, ये वही है। उसके साथ में जो टोटल ब्लॉकिंग टाइम है कि कितनी देर के लिए हमारे जो एलिमेंट्स हैं वो ब्लॉक हो गए हैं, तो ये जीरो मिली सेकंड है, यानी कुछ भी कभी भी ब्लॉक नहीं हुआ है। उसके अलावा क्यूमुलेटिव लेआउट शिफ्ट जो अभी हमने बात की, ये हमारा अप्रॉक्सीमेटली 0.18 सेकंड है। और यहाँ पर ये बेसिकली होम पेज की परफॉर्मेंस बता रहा है, आप देख रहे हैं ना दिस यूआरएल दिस. ओके, उसके अलावा अब यहाँ पर कुछ अपॉर्चुनिटीज आपके लिए हैं, मतलब कि यहाँ पर ये आपको कुछ एडवाइस कर रहे हैं कि इन चीजों को आप इंप्रूव करके अपनी वेबसाइट की स्पीड को और भी ज्यादा सुधार सकते हैं। पहला है reduce initial server response time. अब ये अपॉर्चुनिटी क्या दिखा रहे हैं कि सबसे पहले ये बोल रहे हैं कि जो इनिशियल सर्वर रिस्पॉन्स टाइम है, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि ब्राउजर कनेक्ट करता है सर्वर से जो आपकी वेबसाइट का है और वहां से हमारी ऑडियंस को एक रिस्पॉन्स दिखाता है। तो ये जो पूरा टाइम होता है कि ब्राउजर कनेक्ट हो रहा है सर्वर से, वहां से आपके लिए इंफॉर्मेशन लेकर आ रहा है, उसको वेब पेज के थ्रू दिखा रहा है, इस टाइम को आपको करना है कम। ठीक है, अभी ये जो टाइम है दैट इज 0.82 सेकेंड और ये काफी ज्यादा है, एकदम रेड मार्क में है, तो आपको इसको कम करवाना है। ठीक है, उसके अलावा आपकी जो इमेजेस हैं उनको आपको नेक्स्ट जेन फॉर्मेट, जैसे अभी तो देखिए आपने पीएनजी के बारे में सुना होगा, जेपीईजी के बारे में सुना होगा, लेकिन उसके अलावा भी कई सारे ऐसे फॉर्मेट्स हैं जो कि क्लाउड पर हैं, जिनका यूज करके आप अपनी इमेजेस को और भी बेटर ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, जैसे वेब पी के बारे में आपने सुना होगा। तो ऐसे जो फॉर्मेट्स हैं, ऐसे जो एक्सटेंशंस हैं, आप अपनी जो इमेजेस हैं उनको कन्वर्ट कीजिए जिससे कम साइज में ही आपको अच्छी क्वालिटी मिल पाए अपने इमेजेस की। और जैसा हम पहले भी बात कर चुके हैं कि जो इमेजेस हैं वो काफी ज्यादा प्रेशर बनाती हैं वेबसाइट पर और जिसकी वजह से स्पीड जो है वो हमारी कम हो जाती है, पेज लोड टाइम बढ़ जाता है। उसके अलावा रिड्यूस अनयूज जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट की हम बात कर चुके हैं, ये आपकी वेबसाइट में कुछ एक्स्ट्रा इफेक्ट एलिमेंट्स ऐड करने के लिए यूज की जाती है। तो अगर मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि हमने जावास्क्रिप्ट एक लगाई, जैसे हमने मान लीजिए कोई भी नई तरीके की हमने कुछ एलिमेंट लगाया, इफेक्ट लगाया, तो जो पहले वाली हमारी जावास्क्रिप्ट होती है जो कि अनयूज्ड है उनको हम डिलीट करना भूल जाते हैं। तो आप अपने डेवलपर से कोऑर्डिनेट करके इन ये जो अनयूज्ड जावास्क्रिप्ट्स हैं, वैसे ही यहाँ पर अनयूज्ड सीएसएस हैं, इनको आप सही करवा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर एफिशिएंटली इनकोड इमेजेस लिखा हुआ है, यानी जो आपकी इमेजेस हैं उनको और भी एफिशिएंटली आप यूज कर सकते हैं, इनकोडिंग उनकी कर सकते हैं, यानी उनको कंप्रेस भी थोड़ा कर सकते हैं जिससे कि इमेजेस का साइज कम हो और वेबसाइट की स्पीड बढ़ जाए। तो ये कुछ अपॉर्चुनिटीज का यूज करके आप अपनी वेबसाइट की जो स्पीड है उसको बढ़ा सकते हैं, पेज लोड टाइम को कम कर सकते हैं। ठीक है जी, ये तो था हमारा एक website speed checker जिसका नाम था pagespeed insights. चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टूल की तरफ और उस टूल का नाम है जीटी मैट्रिक्स। ठीक है, सिंपली आप जीटी मैट्रिक्स टाइप कर लीजिए या फिर आप नॉर्मली गूगल पर टाइप करेंगे website speed checker तो भी आपको ये फर्स्ट या सेकंड नंबर पर डेफिनेटली दिखने वाला है। ठीक है, सो इस तरह से जैसे ही आप G T matrix dot com type करेंगे इस तरह से ही आपको पेज ओपन होगा। इसमें आप लॉगिन भी कर सकते हैं, साइन अप भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम सिर्फ वन टाइम ही इसका यूज़ कर रहे हैं, तो इसीलिए मैं अपनी वेबसाइट का जो मेन डोमेन नेम है उसको यहाँ पर पेस्ट कर दूंगी। ठीक है, ये करने के बाद में आपको क्लिक करना है टेस्ट योर साइट। अब ये वाला पेज जो है ये भी थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है, लेकिन कई बार इट डिपेंड्स कि पहले आपने इस पर सर्च कर रखा है या नहीं, या फिर डिपेंड करता है आपकी वेबसाइट के साइज़ पर। उसके अलावा ये जो टूल है ना, ये बेसिकली वैंकूवर कनाडा का भी सर्वर ले रहा है, तो ये रैंडम सर्वर से चेक कर रहा है। तो ये देखिए हमारी जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर जनरेट हो चुकी है। ठीक है, ये WsCube Tech का जो है ये इस तरह से डेस्कटॉप के लिए ये रिसर्च हुई है। ठीक है, आप देख सकते हैं इसको। अब यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर जैसे पहले हमने देखा था ना वहाँ पे परफॉर्मेंस स्कोर दिया हुआ था, यहाँ पर आपको ग्रेड दिया हुआ है। तो बी ग्रेड इसको मिला है, तो डेफिनेटली ऑब्वियसली कॉमन सेंस की बात है कि ए जो होगा वो बेस्ट होगा, बी जो होगा वो बेटर होगा, सी जो होगा बहुत ही कम होगा, डी और भी कम होगा। तो ऐसे कई सारी आप वेबसाइट यहाँ पर देखेंगे तो आपको अच्छे स्कोर मिलेंगे। अब देखिए परफॉर्मेंस इसकी 94% है, that is good. Structure wise अगर हम बात करें तो 71% इसको रेटिंग मिली है। एलसीपी जिसके लास्ट टूल में भी हमने बात की थी, that is largest content element, right. उसके अलावा ये आपका टीबीटी है जो कि ब्लॉकिंग टाइम है, जिसके हमने लास्ट टूल में भी देखा था हमने। और उसके अलावा हमारा ये सीएलसी है, तो काफ़ी हद तक आप देखेंगे तो जो हमने प्रीवियस टूल में देखा था pagespeed insights में, उसके कंपैरिजन में तो सेम ही है ऑलमोस्ट। ठीक है, उसके अलावा ये बहुत अच्छा स्पीड विजुअलाइजेशन यहाँ पर आ रहा है कि 0.4 सेकंड जैसे ही मैंने ब्राउजर पर रिक्वेस्ट भेजी और सर्वर पर जैसे ही मेरा पेज लोड शुरू हुआ उसके 0.4 सेकंड में इस तरह से दिखता है, 0.7 सेकंड में इस तरह से, 1.1 सेकंड में कुछ इस तरह से मेरी वेबसाइट दिखेगी। फिर जैसे जैसे टाइम निकलेगा और जो कंप्लीट मतलब जो फुल्ली लोडेड टाइम है मेरे इस वेब पेज का, दैट वुड बी 3.5 सेकेंड, ठीक है। उसके अलावा फिर यहाँ पर नीचे आपके टॉप इश्यूज लिखे हुए हैं कि आपके वेबसाइट में बेसिकली क्या इश्यूज हैं जिनको आप ठीक कर सकते हो। उसके अलावा उन इश्यूज का इम्पैक्ट भी है, यानी उन इश्यूज की डिग्री भी लिखी हुई है कि मीडियम इम्पैक्ट है या फिर मीडियम लो है। तो जो हाई वाले होते हैं, मतलब जहां पर भी ये रेड मार्क आपको दिखे ना, उसको तो आपको बिल्कुल ही सही करवाना चाहिए, ठीक है। लेकिन जो मीडियम है उनको भी आप टारगेट कर सकते हो, लो को आप इग्नोर भी करो तो भी चलेगा। अब यहाँ पर सबसे पहला जो हमारा इम्पैक्ट आ रहा है, इशू आ रहा है, वो ये है कि avoid an excessive DOM size. तो हमारा जो डोम साइज है, यानी एक तरह से यूं समझ लीजिए कि हमारी जो वेबसाइट है उसका जो मेमोरी यूसेज है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर डोम साइज को आप कम कर देंगे तो वो मेमोरी यूसेज कम हो जाएगा और कंपेरेटिवली हमारी वेबसाइट के पेज लोडिंग टाइम वो कंपेरेटिवली हमारी वेबसाइट का जो पेज लोड टाइम होगा वो यहाँ पर कम हो जाएगा, ठीक है, यानी स्पीड अच्छी हो जाएगी। उसके अलावा कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, अब यहाँ पर कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क क्या होता है बहुत ही शॉर्ट में बता देती हूँ, वैसे आपके लिए जानना जरूरी नहीं है कि कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क जैसे कि आप समझ लीजिए अभी जैसे मैं India का सर्वर यूज़ कर रही हूँ, India के सर्वर में वेबसाइट कोई भी पर्सन मेरी यूज़ कर रहा है तो उसको रिजल्ट मिल रहे हैं। लेकिन मान लीजिए यही अगर कोई लंदन में बैठकर मेरी वेबसाइट को सर्च कर रहा है तो उससे जो रिजल्ट मिल रहा है वो India के सर्वर से ये जा रहा है सीधा लंदन के सर्वर में और वहाँ से ऑडियंस को डिलीवर हो रहा है, तो उसमें टाइम ज़्यादा लग रहा है। लेकिन अगर मैं यूज़ करती हूँ सीडीएन, तो बेसिकली क्या होगा, तो मेरा जो सर्वर है वो सबके लिए डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो सीडीएन हम तभी अप्लाई करते हैं जब आपको लगता है कि आपकी वेबसाइट पर बहुत सारे कंट्रीज से, बहुत डिफरेंट डिफरेंट कॉन्टिनेंट से आपके पास ट्रैफिक आ रहा है। अगर आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक जो है वो इंटरनेशनली भी काफ़ी ज़्यादा आ रहा है तो आपको सीडीएन डेफिनेटली यूज़ करना चाहिए। इसके लिए आप अपने डेवलपर को कॉन्टेक्ट कर सकते हो। अब ये यहाँ पर कह रहे हैं डेफर ऑफ स्क्रीन इमेजेस। देखिए कि आपकी वेबसाइट में डेफर का मतलब होता है किसी चीज़ को डिले में डालना, किसी चीज़ को भी रोक देना। तो ये कह रहे हैं कि आपकी जो ऑफ स्क्रीन इमेजेस हैं, या तो ऐसी इमेजेस जो कि हिडन हैं या फिर ऐसी इमेजेस जो इंटरनल पेजेस में, उनकी आप जो डाउनलोडिंग है, उनकी जो विजुअलाइजेशन है उसको आप थोड़ा सा डिफर कर दो, यानी थोड़ी देर के लिए रोक दो, जिससे आपकी वेबसाइट पर जो कंटेंट है वो एक बार अप्लाई हो जाए और फिर उसके बाद में इमेज हो। तो जिसके लिए आप लेजी लोड भी लगा सकते हैं। जब हमने इमेज ऑप्टिमाइजेशन वाला वीडियो किया था वहां पर हमने लेजी लोड लगाने वाली बात की थी, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो ये है। उसके अलावा sir static asset with an efficient cache policy. अब कैशे पॉलिसी बेसिकली क्या होता है, कैशे ब्राउजर पर हम कैशे इनेबल करते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि अगर कोई एक्स वाई जेड पर्सन है, उसने मेरी वेबसाइट ओपन करी तो उसके ब्राउजर पर वो जो मेरा पेज था, इन्फॉर्मेशन थी, वो काफी हद तक डाउनलोड हो जाती है, जिसे हम कैशे बोलते हैं। तो अगर आपने वो इनेबल कर रखा है तो जो सेकंड विजिट होगी उस एक्स वाई जेड पर्सन की, वहां पर उसे जो वेबसाइट दिखेगी, वेबसाइट की परफॉर्मेंस दिखेगी, वो काफी फास्ट दिखेगी। तो यही वो वहां पर कह रहे हैं। उसके अलावा एफिशिएंटली इनकोड इमेजेस, अपनी इमेजेस को बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज कीजिए, कंप्रेस कीजिए। ये यहाँ पर हमें कुछ एडवाइस दी जा रही है कि आप ऐसा कुछ कर सकते हो। उसके अलावा और डिटेल्स आ रही हैं तो 3.5 सेकंड हमारा फुली लोडेड टाइम था। अब वो जो टाइम लिया है वो किसने लिया है ज्यादातर? अब ये जो टाइम लिया है ये हमारे पेज ने लिया है। तो पेज जो है उसका साइज देखिए, टोटल जो साइज कवर होता है वो इमेजेस ने सबसे ज्यादा कर रखा है, दैट इज 1.9 एमबी। तो अगर मान लीजिए ये काफ़ी ज़्यादा साइज़ है, जैसे 1.9 एमबी तो ठीक है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि नॉर्मली जो इमेजेस होती हैं वो आपके 100 केबी से कम ही होनी चाहिए, तो आप इमेज कंप्रेशन पर भी ध्यान दे सकते हो। और जैसे नेक्स्ट जेन फॉर्मेट्स में जैसे वेबपी की बात मैं करूँ तो ऐसे में आप अपनी इमेजेस को चेंज करवा सकते हो। ओके, उसके अलावा जेएस, जो आपकी जेएस फाइल्स हैं उन्होंने आपका अराउंड वन एमबी के आसपास आपका जो स्पेस है वो कवर किया हुआ है। फिर सी एस एस का इतना, और बाकी जो हमारे फॉन्ट्स हैं एच टी एम एल है, तो सबसे कम एच टी एम एल का ही होना चाहिए, और भी आप इसको मिनिफाई कर सकते हो। अब यहाँ पर देखिए J S, J S S मेरा काफ़ी ज़्यादा स्पेस कवर कर रहा है अगर मैं कंपेरेटिवली बात करूँ तो। ऐसे में मैं क्या कर सकती हूँ कि जे एस एस को मिनिफाई कर सकती हूँ मैं। अब जैसे मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ, WsCube Tech है, इसका मैं अगर सोर्स कोड पे जाती हूँ तो यहाँ पर आपको, वैसे मैंने पहले भी बताया था, कंट्रोल एफ करके आप जे एस ऐसे टाइप करेंगे तो देखिए डिफरेंट डिफरेंट जो आपको जे एस की फाइल्स आपको मिल जाएंगी, आप उनको ओपन करके देख सकते हो कि क्या वो मिनिफाइड हैं या नहीं है। मिनिफाइड का मतलब होता है कि जो एक्सेस स्पेस होता है, ये देखिए ये मिनिफाइड है। ऐसे आप चेक कर सकते हैं कि हमारी जो जेएस फाइल्स हैं क्या उनके बीच का जो एक्सेस स्पेस है क्या वो हटाया गया है। तो देखिए ये मिनिफाइड ही है, लेकिन फिर भी आप एक एक चेक कर सकते हो कि कौन सी मिनिफाइड है कौन सी नहीं है, राइट। तो जेएस को आप मिनिफाई कर सकते हो, सीएसएस को मिनिफाई कर सकते हो, जो अनयूज्ड आपकी जेएसएस है सीएसएस है, जो कि हमें अभी pagespeed insights ने भी हमें रिकमेंड किया था कि आप अपने जो अनयूज्ड जेएस हैं अनयूज्ड सीएसएस है उनको आप हटा सकते हैं, रिमूव करवा सकते हैं, तो वो हम कर सकते हैं। उसके अलावा टोटल पेज रिक्वेस्ट जो 124 गई है, इतना हमने, हमारा जो ब्राउजर है उसने इमेजेस के लिए रिक्वेस्ट किया है, फिर जेएस के लिए किया है। तो इमेजेस हम समझ सकते हैं कि इमेजेस को अगर हम थोड़ा कम करें, कंप्रेस करें, तो काफी हद तक हमारी स्पीड जो है वो बढ़ जाएगी। तो ये जो आपको यहाँ पर डेटा दिख रहा है ना, ये हर वेबसाइट का अलग दिखेगा, राइट। तो ये तो हमने टूल्स का यूज करके देखा कि कैसे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड को चेक कर सकते हैं। आप मैनुअली भी देख सकते हैं। आप देखिए मैनुअली में जब भी आप ऐसा कीजिए ना तो इनकॉग्निटो मोड ही यूज कीजिए। तो जैसे मैंने WsCube Tech को यहाँ पर ओपन किया तो मेरी कैशेस है। अब आप देखिए तो ये जो टोटल टाइम लगा, अभी देखिए जैसे ये इमेज लोड होने में काफी टाइम लगा, करीब 3-4 सेकंड मुझे यहाँ पर लगे, राइट। तो इसको आप मैनुअली भी चेक कर सकते हो, स्क्रोल डाउन कीजिए। देखिए मैं इसके लिए आपको सबसे अच्छा तरीका बताती हूँ कि इनकॉग्निटो मोड में जाना है, जैसे ही अपनी वेबसाइट को ओपन करो और जल्दी से स्क्रोल डाउन करना शुरू करो। देखो क्या ये स्क्रॉल डाउन होने में कोई दिक्कत आ रही है? अगर देखिए दिक्कत आ रही है या फिर मैं कहूँ बहुत ही ज़्यादा मूव कर रही है वेबसाइट, तो कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम है और उसी को ही हमें ठीक करना है। तो इसके लिए आप अपने डेवलपर को कॉन्टेक्ट कर सकते हो। उसी के साथ साथ जैसे हमने web page insights पर देखा आपकी मोबाइल ब्राउजिंग पर कैसी आपकी वेबसाइट की स्पीड है वो भी आप चेक कर सकते हो। और साथ ही जैसे कई सारे उसके टूल्स आते हैं, जैसे एएमपी आप लगा सकते हो अपनी वेबसाइट में, जिससे आपकी मोबाइल पर आपकी वेबसाइट की स्पीड फास्ट हो जाए। तो उसके लिए ये जितनी भी रिपोर्ट है आप शेयर कर सकते हो अपने डेवलपर के साथ, जो भी चीजें हैं आप उनके साथ शेयर कर सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो आ रही है, उस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत सारे ऐसे वेज जिससे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। कुछ पॉइंट्स तो अभी हमने डिस्कस कर लिए, और भी डेप्थ में नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही रैंडमली कोई भी वेबसाइट ले लो और ये सारे टूल्स का यूज़ करके आप चेक करो कि आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस कैसी है, स्पीड कैसी है, और मुझे ज़रूर बताइएगा। एंड इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए। WsCube Tech को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.